नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी ने कुछ दिन पहले अपनी लिस्ट यहां पर जारी की थी। प्रत्याशियों की लिस्ट जारी होने के बाद कुछ नेता और सांसद पार्टी छोड़ने का ऐलान करते हैं तो कुछ यहां पर नाराज होते हुए नजर आते हैं। बात करूं मैं दिल्ली की तो चार नए चेहरों पर दाव यहां पर खेलती नजर आई है भारतीय जनता पार्टी और पुराने चेहरों को दरकिनार यहां पर कर दिया गया है, जिसमें कि गौतम गंभीर और मीनाक्षी लेखी के साथ साथ और भी अन्य नाम है। इसी बीच आपको बता दें कि मध्य प्रदेश का जिक्र किया जाए तो मध्य प्रदेश में भी यहां पर केपी यादव, प्रज्ञा सिंह ठाकुर के साथ तमाम कई ऐसे नाम हैं जिनका लिस्ट में नाम ही नहीं आया और यहां पर प्रज्ञा ठाकुर ने तो राजनीति छोड़ने तक की भी बात कर दी। इसी बीच आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता digvijay singh जो है प्रज्ञा ठाकुर के लिस्ट में नाम न आने पर काफी ज्यादा भावुक होते हुए नजर आए हैं। आखिरकार क्यों? क्या यहाँ पर यह कयास लगा लिए जाएं कि प्रज्ञा ठाकुर कांग्रेस में जा सकती है? क्योंकि कुछ दिन पहले कमलनाथ को लेकर भी ये कयास थे कि वो भारतीय जनता पार्टी में जाकर शामिल हो सकते हैं। हालांकि कमलनाथ ने खुद ही इन बातों पर पूर्ण विराम लगा दिया था, लेकिन दिग्विजय जिस तरीके से प्रज्ञा ठाकुर को लेकर भावुक होते हुए नजर आ रहे हैं, उनको देखकर कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं दाल में कुछ काला है। इसी बीच आपको बता दें कि digvijay singh का एक वीडियो हमारे सामने आया है, पहले आप ये वीडियो देखिए।
पहली बात तो मैं लोक राज्यसभा का सदस्य हूँ तो इसे लड़ने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन कांग्रेस का कार्यकर्ता हूँ तो जो आदेश होगा।
तो आपने यहाँ पर देखा कि digvijay singh प्रज्ञा ठाकुर को लेकर क्या कुछ कहते नजर आ रहे हैं। क्या आने वाले समय में प्रज्ञा ठाकुर जल्द ही कांग्रेस में शामिल होंगी? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें और देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।